Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं topiary बनाऊंगी Jade plant की। तो दो तीन कम से कम प्लांट की तो मैं बनाऊंगी ही। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। ये देखिए मेरा बोनसाई पॉट है और इसमें मैंने दो प्लांट साइड साइड पे लगाए हैं। तो इसको मैं बिल्कुल सिंपल एक सर्कल आकार में मैं topiary बनाऊंगी। तो उसके लिए आप इस तरह से दो प्लांट अलग-अलग किनारों पे लगा सकते हैं, या फिर अगर दूसरे पॉट में लगा हुआ है उसको इसमें आप रिपॉट कर सकते हैं। और इसके लिए हमें लगेंगे एक तार इस तरह के। तो ये कोई भी दुकान में मिल जाते हैं, हार्डवेयर दुकान में। तो इस तरह के आप तार ले आइए और इसको बिल्कुल एक सर्कल के आकार में काट लीजिए, जैसा कि मैं अपने पॉट में लगाई हूँ। तो मैं इसको निकाल कर दिखाती हूँ कि किस तरह के पॉट है। इस तरह से आप हाफ सर्कल काट लीजिए। इसी को मैं आपको निकाल कर दिखा देती हूँ कि कितना बड़ा मैंने काटा है। तो जितना आपको सर्कल चाहिए उस हिसाब से आप तार काट लीजिए। और देखिए ऐसा है, ये हाफ मैंने कर दिया है और बीच में थोड़ा सा कम करके पूरा सर्कल के रूप में काट लिया है। और इन तार के दोनों किनारों को हमको बस इस तरह से नीचे नीचे साइड में इस तरह से थोड़ा अच्छे से गड़ा लेना है मिट्टी में। और जो आप पॉट में सामने जो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसको मैंने इसलिए सोचा, अ, सोच के छोड़ा है मिट्टी कि इसमें आप अच्छे से डेकोरेट भी कर सकते हैं। जो गार्डन के डेकोरेशन के आइटम जो आते हैं या जो कलर्स वाले पत्थर आते हैं उनको भी आप इसमें सजा सकते हैं, आपका जैसा मन जैसा लुक आपको देना है। तो फ़िलहाल तो मेरे पास ऐसा कोई डेकोरेशन का आइटम नहीं है, तो मैं फिर भी आपको topiary बना के दिखाऊंगी और बाद में मैं इसको डेकोरेट भी करूंगी। तो बस हमको इस तरह से सर्कल बनाकर इस तार को किनारे किनारे पे लगा देना है और इस प्लांट को पूरे अच्छे से इस तरह से पकड़कर रस्सी की सहायता से बांध लेना है। तो देखिए इस तरह से मैं रस्सी ले रही हूँ और इनको ये सर्कल पर मैं इस तरह से बांध दूंगी, इस तरह से। और जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा है उनको आपको कट कर देना है। तो एक साइड का मैंने इस तरह से कर लिया है। और रस्सी आप कोई सी भी रस्सी कॉटन की या कोई सी भी रस्सी ले सकते हैं और इस तरह से आप इनको बांध दीजिए और ये बहुत आसानी से अच्छे से बन जाएगा। और जो एक्स्ट्रा निकले हुए पार्ट हैं उनको आप सीजर की मदद से काट दीजिए। और फिर जब ये पूरा राउंड शेप ले लेगा तो इसी तरह से आपको रस्सी को रस्सी से आगे बांधते चले जाना है, जैसे ही आपका प्लांट बड़ा होते जाएगा। तो एक तो मैंने ये बना लिया और एक मैं पीकॉक वाला शेप भी दूंगी अपने प्लांट को। तो इस पॉट में देखिए इस तरह से मिट्टी अच्छे से दबा दीजिए और आपके पास जैसे कलर्स के जो पत्थर है कलर्स वाले, उनसे भी आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो इस तरह से थोड़ी सी मिट्टी अच्छे से भर दीजिए आप। और मेरे पास अभी नहीं है, इस इस वजह से मैं नहीं कर रही हूँ। तो ये नॉर्मल जो पत्थर हैं जो हमारे रेत में निकलते हैं उनको मैं इस तरह से लगा दे रही हूँ।
तो topyari बनाने की कोशिश मैं भी फर्स्ट टाइम कर रही हूँ, देखती हूँ सक्सेस होती हूँ कि नहीं होती हूँ। तो इस तरह से मैंने भी बहुत सारे गार्डनर्स के गार्डन में देखा था, तो इच्छा मुझे काफ़ी दिनों से थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी एक बार ट्राई करूँ। तो इस तरह से सर्कल आकार के मैंने एक बना लिए और अब मैं बना रही हूँ पीकॉक शेप के। तो सबका वीडियो तो नहीं कर पाऊँगी क्योंकि काफ़ी शाम भी हो गई है और मुझे काफ़ी रात भी हो जाएगा। तो एक ही मैं ये दिखा रही हूँ आपको, और भी जो पीकॉक के मैं शेप दूँगी तो उसका वीडियो मैं शायद ही आपको दिखा पाऊँगी पूरा। तो एक ये वाला प्लांट है, देखिए इसको मैं बनाऊँगी, पीकॉक शेप दूँगी। तो इस तरह के मेरे पास लगभग चार पाँच प्लांट है और उनमें से मैं एक दो प्लांट पीकॉक शेप में बनाऊँगी। तो आपको खुद तय करना है कि किस तरह से पीकॉक के मुंह साइड का जो शेप है वो बनता है और पीछे साइड का शेप बनता है। तो देखिए इधर पीछे फैला हुआ है, तो इसे मैं पीकॉक के पीछे साइड का हिस्सा लूँगी और सामने को मुंह के साइड का हिस्सा। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, उसी तरह से रस्सी लेनी है और रस्सी की मदद से आपको बस बिल्कुल रस्सी को उसी शेप में देकर आपको बांध देना है रस्सी को। तो देखिए ये मेरा प्लांट है, तो मैं इस तरह की रस्सी ले रही हूँ और ये पीछे का जो शेप है इसको इस तरह से पहले दोनों को जोड़ लेना है ताकि इसका शेप अच्छा आए। तो बीच में मैं बिल्कुल ब्रांच को सबको एक में मिक्स कर रही हूँ क्योंकि फैला हुआ ब्रांच था। और ये सामने का जो भाग है उसमें मैं तार लगा दूंगी, हल्का सा तार काट के तार भी लगा सकते हैं और रस्सी भी लगा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स जब मैंने बना लिया उसके बाद मैंने इसको देखा था इसका वीडियो, तो मुझे ये ठीक नहीं लगा, तो मैंने इसको तार को निकाल दिया और निकालने के बाद मैंने रस्सी लगा दी। रस्सी से काफ़ी अच्छा बनता है तार की बजाय। और यदि तार में बनाते हैं तो बिल्कुल लूज़ वाला तार जो आता है उसमें आप बनाइए, उसमें क्योंकि तार बहुत काफ़ी आसानी से मुड़ जाते हैं और आकार अच्छे से बनता है। और रस्सी में तो बहुत ही अच्छे से बनता ही है। तो इस तरह से पीकॉक बनाने की कोशिश कर रही हूँ। अब एकदम तो श्योर नहीं कह सकती कि पीकॉक के शेप में ही बनेंगे, लेकिन जब इनकी पत्तियाँ बढ़ेगी और प्लांट ग्रोथ करेगा तो इसको आपको शेप देना है ताकि ये बहुत अच्छे से पीकॉक शेप में आ जाए। तो बस फ्रेंड्स कोशिश हर किसी को करनी चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ का ज्ञान हमें हो, लेकिन देख देख कर हर कोई इंसान सीखता है। तो मैं भी कोशिश में कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से है और जो एक्स्ट्रा ब्रांच है उसको हमको सीजर की मदद से कट कर देने हैं। तो इस तरह से देखिए, तो अभी काफ़ी फैला हुआ दिख रहा है, लेकिन जब इनके ब्रांच बढ़ेंगे तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। और एक प्लांट और भी है, तो मैंने लगभग तीन चार पॉट मैंने तैयार किए हैं topyari के। तो ये नाइट हो गई है, देखिए काफ़ी नाइट हो गई, अच्छे से पिक आपको दिख भी नहीं रहा है। और इस तरह के मैंने मोर शेप में लगभग दो तीन प्लांट तैयार किए हैं, राउंड शेप में दो प्लांट तैयार किए हैं। तो देखिए ये वाला प्लांट ये बहुत ही अच्छा लग रहा है पीकॉक शेप में, बहुत ही सुंदर लगा मुझे। और आप लोग बताइए कैसा लगा। तो इसको मैं मॉर्निंग में भी आपको दिखाऊंगी, अभी नाइट काफ़ी हो गई है।
तो अच्छे से दिख भी नहीं रहा है और बिल्कुल छोटे पॉट में लगा हुआ है। देखिए इस तरह से ये काफ़ी अच्छा लगा है और अच्छा शेप दी हूँ ऐसा लग रहा है। तो आप लोग भी बताइएगा। और एक ये बोनसाई बनाने का प्रयास कर रही हूँ और दो बोनसाई तो मैंने तैयार कर लिए हैं, उसको भी मैं कभी दिखाऊंगी आप लोग को। तो देखिए इनके ब्रांच कितने अच्छे ठीक है। तो बोनसाई भी आप बना सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं। तो ये वाले का उतना अच्छा मुझे शेप नहीं लगा, लेकिन जो और पहले मैंने दिखाए हैं उनका बहुत अच्छा लगा। और ये के राउंड शेप वाला है। तो चार पांच topyari मैंने आज तैयार की है और देखते हैं फ्रेंड्स आगे कि मैं इनको अच्छे से चला पाती हूँ प्लांट को कि नहीं चला पाती, अच्छे से सर्वाइव कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। जैसे प्लांट की ग्रोथ बढ़ेगी उसका वीडियो भी मैं आप लोग से ज़रूर शेयर करूँगी और प्लांट की ग्रोथ कैसी है ये भी दिखाऊँगी। और जब ये पूरा बनकर तैयार हो जाएगा उस समय शायद अच्छा लगेगा, ऐसा मुझे लगता है। तो ये मेरे प्लांट है देखिए। और इसको डेकोरेशन करने के लिए आप डेकोरेशन आइटम भी ले सकते हैं, कलर्स वाले पत्थर भी ले सकते हैं और अच्छे से अपने मन चाहा जैसा सजाना चाहते हैं वैसा सजा सकते हैं। और चूँकि मैं बनाना चाहती थी इस वजह से मैं अभी कोई आइटम खरीद कर नहीं लाई हूँ। और देखिए मैंने एक ये वाला शेप दिया है, तो ये राउंड शेप रहेगा और इनके किनारे किनारे और भी मैं ब्रांच लगा दूंगी जिससे कि काफ़ी अच्छा सघन दिखेगा, एक गुफा की तरह मैं ऐसा इसको शेप दूंगी। तो अभी तो मेरे पास प्लांट नहीं है। तो इस तरह से मैंने पाँच छः पॉट तैयार किए हैं topyari के। तो चलिए मैं मॉर्निंग पे दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, एक ये वाला है, छोटे पॉट में लगा है पीकॉक शेप में। तो मुझे तो अच्छा लग रहा है, फर्स्ट टाइम मैंने कोशिश की है और अच्छा लग रहा है। जब ये बढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छे लगेंगे। और ये राउंड शेप वाला है देखिए ये, तो दो राउंड वाले मैंने तैयार किए हैं। और ये वाला भी देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसकी देखिए पीछे जो ब्रांच है उसको मैंने बांधा नहीं है, लेकिन बहुत फैला हुआ अच्छा दिख रहा है। तो आप लोग बताइएगा कि मेरे ये topyari आपको कैसे लगे और कोशिश कर रही हूँ अच्छा लगेगा तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हर कोई देख देख कर सीखता है, तो एक तरह से आज का जो मेरा वीडियो है ये मेरी यही आप लोगों से आ, कहना है कि आप भी कुछ ऐसी ही कोशिश कीजिए, सक्सेस तो ज़रूर मिलेगी यदि आप कोशिश करेंगे तो। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मेरा है। तो फिर मिलती हूँ, बाय बाय।